हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप? मैं राजेश कुमार कॉन्सेप्ट मैनेजमेंट में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज से मैं एडुटेरिया करंट अफेयर की सीरीज चला रहा हूं। इस सीरीज में हम यूपीएससी, बीपीएससी, जेपीएससी तथा बीपीएससी मेंस, बिहार एसआई और ख़ास करके ईएसआई, एनटीपीसी, एसएससी, बैंक आदि उपयोगी परीक्षाओं के लिए बेहतर उपयोगी बुक है। और ये बुक प्रवीण सर के द्वारा दी गई है। और इस बुक में टोटल वार्षिकांक 2020 का हम देखेंगे और सितंबर 2019 से सितंबर 2020 तक टोटल गतिविधियों को इसमें एक एक करके टू डी पॉइंट लिखा गया है। और ये बुक सभी जगह उपलब्ध है, आप खरीद के इसके इसको रिवीजन कर भी सकते हैं। तो दोस्तों, ये बुक काफ़ी कारगर और काफ़ी उपयोगी है। मैंने खुद इसका आजमाया है। इसका क्या है, इसमें डायरेक्ट हूबहू क्वेश्चन आते हैं करंट अफेयर से। तो आइए इसमें देखते हैं क्या है। आगे हमारा टॉपिक, फर्स्ट टॉपिक क्या है, इसमें हम सबसे पहले टू डी पॉइंट cover करेंगे। उसके बाद हम 25 सेट जो दिया हुआ है एक एक करके हम 25 सेट को क्लियर करेंगे। तो दोस्तों, इसको हम जूम करते हैं और टू डी पॉइंट हम करेंगे, कोविड-19 से संबंधित हम जानकारी देंगे। दोस्तों, 2020 में पूरा विश्व कोविड-19 के मार झेलता रहा और बहुत सारे देश की सभी देशों की आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब हो चुकी है। धीरे धीरे सभी देशों ने इससे उभरने की कोशिश कर रहा है। तो आइए हम कोविड-19 टू डी पॉइंट हम देखते हैं। कोरोना वायरस की उत्पत्ति वुहान शहर से मानी जाती है। इसकी उत्पत्ति 2019 में अनुमानतः लगाई गई। चूँकि दोस्तों कोरोना वायरस जो है इसकी देन शुरू से सभी देशों के द्वारा यह साबित भी हो चुका है कि चीन से आई है। और कब आई है तो दिसंबर 19 में आई है, अनुमानतः आई है। और दोस्तों दिसंबर दिसंबर या जनवरी के करीब में जब ये वायरस प्रचलित हुआ था, आया था, जब शुरुआती स्टेज में था, तो हमने इस पर वीडियो बनाया था। आप प्ले स्टोर में जाके देख भी सकते हैं। चलिए, कोविड-19 का स्रोत SARS, S A R S, COVID nineteen, COVID nineteen का स्रोत कोविड टू वायरस है। इससे मुख्यतः फेफड़ा प्रभावित होता है। कोविड, इसका नाम है कोविड नाइन्टीन और सार्स कोविड टू वायरस है। इससे मुख्यतः क्या प्रभावित होता है? सार्स से फेफड़ा प्रभावित होता है, सार्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इस पर देखेंगे। जनवरी 2020 में डब्ल्यू एच ओ ने इसे नोवेल कोरोना वायरस 2019 का नाम दिया। डब्ल्यू एच ओ ने इसे क्या नाम दिया? तो नोवेल कोरोना वायरस 2019। कब? तो जनवरी 2020 में दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि 11 जनवरी 2020 यानी 11 फरवरी 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे इस वायरस का नाम कोविड नाइन्टीन रखा। 11 फरवरी 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इस वायरस का नाम क्या रखा? तो कोविड नाइन्टीन रखा। 11 मार्च 2010 को, 11 मार्च 2010 को ग्यारह मार्च 2010 को डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक, सॉरी यहाँ पे 2010 नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, 2020, ग्यारह मार्च 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन को विश्व महामारी घोषित कर दिया। कब? तो ग्यारह मार्च 2020 को कोविड नाइन्टीन को विश्व महामारी घोषित किया और ये महामारी का रूप ले लिया है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इस पर विशेष कहना नहीं है क्योंकि सभी लोग जानते हैं। 11 मार्च 2020 को भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ संतानवे, महामारी रोग अधिनियम कब बना था? तो अठारह सौ संतानवे में। इसमें महामारी से संबंधित जितने भी गतिविधियां होती हैं सबका समाधान और निराकरण इसमें दी हुई है। तो 11 मार्च 2020 को भारत सरकार ने इस महामारी अधिनियम को लागू किया। ग्यारह मार्च, ग्यारह मार्च 2020 को nineteen ninety seven, nine, eighty eighty seven act के अधीन इस रोग को ले लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन उसके बाद हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत सरकार ने आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955, आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत फेस मास्क और हैंड सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु के रूप में घोषित किया है। कौन सी सरकार ने? तो भारत सरकार ने आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत फेस मास्क और हैंड सैनिटाइजर हैंड सैनिटाइजर को आवश्यक वस्तु के रूप में घोषित किया है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे, इसके बाद हम कोरोना वायरस से कुछ संबंधित टॉपिक देखेंगे। कोविड का मतलब होता है corona virus disease, corona virus disease. PPE kit का मतलब फुल फॉर्म हम जानेंगे, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, इसको बहुत लोगों को याद होगा, PPE kit personal protective equipment. उसके बाद RTPCR, real time, real time, real time polymerase chain reaction, real time polymerase chain reaction, real time, real time polymerase chain reactor reaction. उसके बाद सार्स के सार्स का फुल फॉर्म हम देखेंगे, several actual respiratory syndromes, several actual respiratory syndrome, several actual actual respiratory syndromes इसका फुल फॉर्म होता है। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि कोविड नाइन्टीन को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य हरियाणा बना। कौन सा राज्य बना? तो हरियाणा। कोविड नाइन्टीन को महामारी घोषित कर दिया हरियाणा ने। कोरोना वायरस के चलते भारत में प्रथम बार जनता कर्फ्यू कब लगाई गई? तो 22 मार्च 2020 को लगाया गया। कोरोना वायरस जैसे ही आया भारत में तो हमारे देश में सूझबूझ बढ़े और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 22 मार्च 2020 को जनता कर्फ्यू लगाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखेंगे, सबसे पहले पंजाब राज्य ने कोरोना वायरस के कारण पूर्व पूर्ण कर्फ्यू लगाया। कौन सा पूर्ण कर्फ्यू, यानी पूर्ण कर्फ्यू इसको बोलेंगे, पंजाब राज्य ने पूर्ण कर्फ्यू लगाया। इसके बाद हम देखेंगे कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन सबसे पहले कहाँ लगा? तो लॉकडाउन राजस्थान में लगा और पूर्ण कर्फ्यू पंजाब में लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कोरोना वायरस के कारण संपूर्ण भारत में प्रथम बार लॉकडाउन कब लगाया गया? तो 23 मार्च 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा शाम में ऐलान करके 23 मार्च 2020 को प्रथम लॉकडाउन लगाया गया 21 दिनों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कोरोना महामारी से निपटने के लिए नरेंद्र मोदी द्वारा किस फंड की घोषणा की गई? तो पीआर, पीएम केयर फंड की घोषणा की गई। कोरोना महामारी से निपटने के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के, मोदी जी के द्वारा पीएम केयर फंड की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, रिलायंस ने भारत का, रिलायंस ने भारत का पहला कोविड नाइन्टीन समर्पित अस्पताल, अस्पताल कहाँ बनवाया? तो रिलायंस ने मुंबई में बनाया, मुंबई में, मुंबई में कोविड नाइन्टीन समर्पित अस्पताल, अस्पताल बनाया। याद रखें, रिलायंस मुंबई में बनाया। बहुचर्चित, बहुप्रचलित, बहुप्रचलित दवा हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन, जो कि बहुत ही कारगर दवा थी, आ, कारगर दवा अभी भी है कोरोना वायरस को रोकने में। इसका तो कोई दवा नहीं है, लेकिन हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन जो है वो भारत इसका सबसे बड़ा उत्पादन करता है, बहुत बड़ा संख्या में उत्पादन होता है और बहुत बड़ा मात्रा में दूसरे देशों को भी जाती है दवा। पिछले ही कुछ दिनों में अमेरिका से इसे लेकर के काफ़ी विवाद और स्थिति देखने में आई थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। भारत ने उसको अच्छे, अच्छे खासे दाम में अमेरिका में इस दवा को का व्यापार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन को अनुसूची एच वन दवा के रूप में सूचीबद्ध किया है। किस रूप में? तो अनुसूची एच वन दवा के रूप में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने क्या किया? सूचीबद्ध किया है। कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? किसी देश के पहले प्रधानमंत्री के रूप में बोरिस जॉनसन जो हैं वे सबसे पहले कोविड नाइन्टीन के शिकार हुए। बो, बोरिस जॉनसन जो ब्रिटेन के, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो कनाडा बन गया। कोविड नाइन्टीन की वजह से टोक्यो ओलंपिक एक साल के लिए रद्द कर दिया गया है सब, और उसमें कनाडा ऐसा देश है, कनाडा ऐसा देश है जो कि बाहर हो गया है और 2020 में इस खेल का आयोजन किया गया था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से इसे टाल दिया गया है एक साल के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पुणे स्थित आणविक नैदानिक, आणविक नैदानिक कंपनी ने माइलैब कोविड नाइन्टीन प्रशिक्षण के लिए, परीक्षण के लिए टेस्ट किट बनाई। टेस्ट किट, टेस्ट किट कौन बनाई? तो भारत में, भारत की बात हो रही है, भारत में पुणे में स्थित आणविक नैदानिक कंपनी, आणविक याद रखें, आणविक नैदानिक कंपनी ने माइलैब कोविड नाइन्टीन प्रशिक्षण के लिए टेस्ट किट बनाई है। इसके बाद हम देखेंगे भारत की पहली कोविड नाइन्टीन टेस्ट बस लॉन्च में की गई। भारत की पहली कोविड नाइन्टीन टेस्ट महाराष्ट्र में लॉन्च की गई थी। कहाँ लॉन्च की गई थी? कोविड नाइन्टीन टेस्ट महाराष्ट्र में। स्वाभाविक है महाराष्ट्र में इसका प्रकोप भी ज़्यादा है, इस महामारी का सबसे ज़्यादा लोग प्रभावित हुआ है देश में तो महाराष्ट्र ही है। इसके बाद कोविड नाइन्टीन से संबंधित कौन कौन से टेस्ट आए हैं, तो टेस्ट में याद रखें दोस्तों चार प्रकार के टेस्ट आए हैं। R T P C R test, R T P C R test, rapid antibody test, R T P C R rapid antibody test, उसके बाद rapid antigen test, rapid antigen test, उसके बाद ट्रूनेट टेस्ट। याद रखें R T P C R test, rapid Antibody test, rapid anti antigen test, उसके बाद ट्रूनेट टेस्ट। चलिए इसके बाद हम देखेंगे इस एक मास्क अनेक जिंदगी योजना, एक मास्क अनेक जिंदगी, एक मास्क अनेक जिंदगी मध्य प्रदेश सरकार की योजना है जो कि बहुत ही कारगर योजना है। इसका उद्देश्य है कोविड-19 से संक्रमण से बचाने के लिए लोगों में मास्क पहनने से लेकर जागरूकता अभियान को फैलाना है। कोविड-19 के संक्रमण से बचाने के लिए लोगों में मास्क पहनने से लेकर जागरूकता अभियान को बचाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मिशन जीरो। मिशन जीरो कहाँ की है? तो ये भी एक योजना है। मुंबई में मिशन जीरो की शुरुआत की गई। इसकी शुरुआत मुंबई में की गई है, मुंबई में की गई है और इसके तहत मेडिकल टीम लोगों के घर घर जाकर कोविड-19 जांच हेतु स्क्रीनिंग करेगी। मिशन जीरो योजना के तहत मुंबई में इसके सबसे पहले इसकी स्थापना कहाँ की गई? तो मुंबई में की गई और कोविड-19 की जांच और स्क्रीनिंग करके घर घर जाकर करेगी मिशन जीरो के तहत। इसके बाद हम देखेंगे कोविड-19 के समय चलाए गए पर महत्वपूर्ण ऑपरेशन और मिशन क्या-क्या थे। तो मिशन और उद्देश्य उसके हम देखेंगे। ऑपरेशन नमस्ते चलाया गया था, उसका मतलब क्या होता है? तो ऑपरेशन नमस्ते भारतीय भारतीय सेना के द्वारा चलाया गया। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना के द्वारा खुद कोरोना वायरस संक्रमण से मुक्ति के लिए चलाया गया। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना के द्वारा। उसके बाद वंदे भारत मिशन, वंदे भारत मिशन ये बहुत इंपॉर्टेंट योजना है, इसको याद करने वाला है, जो कि विदेश में फंसे 14,800 भारतीय नागरिकों को घर लाने के लिए इस योजना को चलाया गया। और वंदे भारत मिशन के तहत हवाई जहाज़ से विदेश में फंसे फंसे हुए विदेशी यात्रियों को भारत में, सॉरी, भारत के यात्रियों को, भारत के प्रवासी मजदूरों और प्रवासी काम करने वाले और नागरिकों को भारत ला, लाया गया, जिसमें जिसकी संख्या 14,800 थी और वंदे भारत मिशन के थ्रू इसका उपयोग किया गया। चलिए मिशन सागर, चलिए मिशन सागर भी एक कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए मालदीव मेडागास्कर, इसको मा, मालदीव मेडागास्कर सेशल्स और मालदीव मेडागास्कर सेशल्स और कोमोरोस की कोमोरोस को आवश्यक खाद्य सामग्री तथा आयुर्वेदिक दवाओं की आपूर्ति करवाना है। इस मिशन का प्रयोग, इस, इस मिशन का, इस मिशन का मुख्य उद्देश्य है मालदीव तथा मेडागास्कर सेशल्स और कोमोरोस को आवश्यक खाद्य सामग्री तथा आयुर्वेदिक दवाओं की पूर्ति कराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ऑपरेशन समुद्र सेतु, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस, इसमें यह भारतीय नौसेना के द्वारा चलाया गया है, भारतीय नौसेना के द्वारा चलाया गया और इसमें शुरुआती दिनों में मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाया गया। शुरुआती में, शुरू वाला दिनों में मालदीव में फंसे जितने भी भारतीय हैं सबको वापस लाया गया। चलिए ऑपरेशन समुद्र सेतु जो कि नौसेना के द्वारा चलाया गया यह ऑपरेशन है। उसके बाद ऑपरेशन संजीवनी देखेंगे। संजीवनी में कहता है कि कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए भारत ने इस ऑपरेशन के तहत मालदीव को 6.2 टन आवश्यक दवाएं उपलब्ध कराई है। मालदीव को कितने दवाई उपलब्ध कराई है? तो 6.2 आवश्यक टन, 6.2 टन आवश्यक दवाएं ऑपरेशन संजीवनी में किसको दिया है? तो मालदीव को दिया है। कितना दिया है? तो 6.2 टन आवश्यक दवाएं दिया है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट पेज हम देखेंगे।
नेक्स्ट पेज कह रहा है कि इसको थोड़ा और नीचे करेंगे, नीचे करेंगे, हाँ चलिए। नेक्स्ट कह रहा है कि प्रोजेक्ट प्लेटिना, प्रोजेक्ट प्लेटिना हम देखेंगे, महाराष्ट्र सरकार ने इसे, इसे चलाया है प्रोजेक्ट प्लेटिना। महाराष्ट्र सरकार ने कोविड-19 के लिए सबसे बड़ा प्लाज्मा थेरेपी प्रशिक्षण शुरू किया, प्रशिक्षण शुरू किया, परीक्षण सॉरी परीक्षण शुरू किया, जिसे, जिसे प्रोजेक्ट प्लेटिना नाम दिया गया है। प्लाज्मा थेरेपी प्रोजेक्ट प्लेटिना नाम दिया। प्लाज्मा थेरेपी पर प्रशिक्षण सॉरी परीक्षण वाले यह देश का पहला राज्य है, यह देश का पहला राज्य है। कौन सा? तो महाराष्ट्र। प्रोजेक्ट प्लेटिना एक क्या है? प्लाज्मा थेरेपी है, प्लाज्मा थेरेपी मेथड है और इसे महाराष्ट्र में शुरू किया गया है और इसका नाम प्लाज्मा थेरेपी रखा गया है और प्रोजेक्ट प्लेटिना भी रखा गया और, और, और यह महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र राज्य ने सबसे पहले शुरू किया है। इसके बाद हम देखेंगे कोविड-19 रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक दिल्ली में खोला गया। भारत का पहला प्लाज्मा बैंक पूछेगा तो कोविड-19 से संबंधित भारत का पहला प्लाज्मा बैंक दिल्ली में खोला गया और इस संबंध में दिल्ली के मुख्यमंत्री माननीय श्री केजरीवाल जी ने कोरोना से संक्रमित जो जो लोग हैं और जो ठीक हुए उनसे फ़ोन पे अपनी राय ली और अपना ओपिनियन जाना, उन लोगों का ओपिनियन जाना और सबसे प्लाज्मा डोनेट करने की बात की। चलिए इसके बाद हम देखेंगे प्लाज्मा थेरेपी के बारे में। हम देखेंगे प्लाज्मा थेरेपी को मेडिकल साइंस की भाषा में प्लाज्मा फेरेसिस के नाम से जाना जाता है। प्लाज्मा थेरेपी को हम प्लाज्मा फेरेसिस के नाम से जानते हैं। प्लाज्मा थेरेपी से तात्पर्य एक ऐसी प्रक्रिया से है जिससे खून के तरल पदार्थ या प्लाज्मा को रक्त कोशिकाओं ब्लड सेल से अलग किया जाता है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसे खून के तरल पदार्थ से प्लाज्मा को अलग किया जाता है। इसके बाद यदि किसी व्यक्ति के प्लाज्मा में अनहेल्दी टिश्यू मिलते हैं, अलग करने के बाद खून के टिश्यू से अलग करने के बाद यदि किसी व्यक्ति के प्लाज्मा में अनहेल्दी टिश्यू मिलते हैं तो इसका इलाज समय रहते शुरू किया जाता है, समय रहते शुरू किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको जानना भी चाहिए हमें। चलिए next question, Sardar Vallabh Bhai Patel, Sardar Vallabh Bhai Patel institute of medical science plasma अनुसंधान करने वाला यह पहला केंद्र था। प्लाज्मा अनुसंधान, प्लाज्मा करने वाला पहला अनुसंधान के नाम पूछेगा तो प्लाज्मा अनुसंधान करने वाला पहला, पहला राज्य पूछेगा तो कौन सा बताएंगे? सॉरी, वल्लभ भाई पटेल इंस्टीट्यूट पूछेगा तो वल्लभ भाई पटेल इंस्टीट्यूट प्लाज्मा अनुसंधान करने वाला पहला इंस्टीट्यूट था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कोविड-19 से संक्रमित व्यक्ति को परिवहन के लिए कैजुअलिटी इवैक्यूएशन, कैजुअलिटी इवैक्यूएशन वैन को किसने डिजाइन किया? तो डीआरडीओ ने casualty, casualty, casualty evacuation, evacuation design किया कोविड-19 संक्रमित व्यक्ति को लिए डीआरडीओ ने। भारत की पहली प्रशिक्षण किट पैथोडिटेक्ट को बनाने में किस महिला ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो मीनल दखावे भोसले ने, मिनल दखावे भोसले ने, मिनल दखावे भोसले ने पहली परीक्षण किट पैथो डिटेक्ट बनाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस परियोजना के तहत आईआईएससी बेंगलुरु ने एक स्वदेशी वेंटिलेटर का प्रोटोटाइप विकसित किया? तो प्राण, वो परियोजना का नाम है प्राण। इसके इसके थ्रू ही, इसके थ्रू ही बेंगलोर ने एक स्वदेशी वेंटिलेटर का प्रोटोटाइप विकसित किया, स्वदेशी वेंटिलेटर का प्रोटोटाइप विकसित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, ट्विटर के सीईओ जैक डोर्सी ने कोविड-19 से मुकाबला करने वाले चैरिटी को एक बिलियन डॉलर दान देने की घोषणा की। कौन से? तो ट्विटर के सीईओ, ट्विटर के सीईओ चैरिटी ने एक बिलियन डॉलर दान देने की घोषणा की। इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों, दोस्तों कोई भी पढ़े, थोड़ा सा भी पढ़ें, लेकिन जोश और जुनून के साथ पढ़ें। चैरिटी को एक बिलियन डॉलर दान दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड-19 के कारण भारत एवं चीन ने अपने राजनीतिक संबंधों की सत्तरवीं वर्षगांठ के सारे कार्यक्रम को स्थगित कर दिए हैं। तो सत्तरवीं वर्षगांठ के सारे कार्यक्रम को भारत चीन ने स्थगित कर दिया। इसका मुख्य कारण है कोविड-19। कोविड-19 महामारी के चलते वर्चुअल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय किस देश ने लिया? तो सऊदी अरब ने लिया। वर्चुअल जी यानी इंटरनेट के माध्यम से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कोविड-19 के चलते सऊदी अरब के द्वारा उठाया गया। चलिए इसके बाद हम देखेंगे किस राज्य ने कोविड-19 के संक्रमण को फैलने से बचाने के लिए पान मसाला गुटखा खाने और वितरण बिक्री पर सब पर रोक लगा दी। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने बहुत ही अच्छा काम किया है। कोविड-19 के संपर्क में बहुत सारा दिक्कतें थी, बहुत सारा मतलब चीज़ है इस बीमारी को बचने के लिए, इसलिए सरकार ने अच्छा पहल किया और गुटखा पान मसाला इत्यादि को बंद कर दिया। इसके बाद हम देखेंगे कोरोना वायरस को फैलने से बचाने के लिए किस राज्य सरकार ने च्युइंगम की बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया? तो हिमाचल प्रदेश ने सबसे पहला वह राज्य है जो च्युइंगम पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया, क्योंकि च्युइंगम जो ऐसा चीज़ होता है जिसको खाने के बाद उसके अपशिष्ट को फेंकना ही पड़ता है, कोई खोट कोई अंदर नहीं लेता है, फेंकता है। और जब आदमी फेंकता है तो मान लीजिए कोई कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति अगर खा लेता है तो वो फेंकेगा तो हवा में उसके वायरस विसरित होंगे और तरह तरह के उससे और क्या बोलते हैं कि और उससे मतलब सावधानी नहीं बरती गई तो आ, उससे बहुत इसका विस्फोटक रूप ले सकता है। इसलिए नहीं ये सब देखते हुए हिमाचल प्रदेश सरकार ने इसे बैन कर दिया को च्युइंगम को। भारत सरकार ने विज्ञापन विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने कोविड-19 से लड़ने के लिए क्वांच नामक केंद्र की स्थापना की मंजूरी दी। क्वांच C W A C H C W A C H क्वांच नामक प्रोजेक्ट क्वांच नामक केंद्र की मंजूरी की स्थापना दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कोविड-19 योद्धा कल्याण योजना की शुरुआत किसने की? तो मध्य प्रदेश सरकार ने। योद्धा कल्याण कोविड-19 योद्धा कल्याण योजना मध्य प्रदेश सरकार ने शुरुआत की। कोविड-19 लक्षणों की रैपिड स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए तिरंगा नामक वाहन लॉन्च किया। कौन? तो पथनामथिट्टा जिला, पथनामथिट्टा, पथन पथनामथिट्टा जिला जो केरल में है, और इसके सिम्टम्स को कोविड-19 के सिम्टम्स को रैपिड स्क्रीनिंग तिरंगा नाम का वाहन लॉन्च किया। कौन? पथनामथिट्टा, पथनामथिट्टा केरल में पड़ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन सेवा कोविड नाइन्टीन सेवा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। कोविड नाइन्टीन सेवा किसके, किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? तो इसमें हम कहेंगे स्वास्थ्य कल्याण मंत्रालय, स्वास्थ्य परिवार, स्वास्थ्य स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, संशोधित महामारी अधिनियम अठारह सौ संतानवे, महामारी अधिनियम को हम याद कर लेंगे, अठारह सौ संतानवे के तहत स्वास्थ्यकर्मियों पर हमलों की जांच तीस दिन के अंदर पूरी कर दी जाएगी। तो दोस्तों कोरोना वायरस के चलते जितने भी स्वास्थ्यकर्मी हैं सबको एक विशेष इक्विपमेंट और विशेष आ, क्या किया गया है, विशेष पहल किया गया है कि उनके साथ कोई अनहोनी ना हो। इसके लिए तीस दिन के अंदर में अगर उनके साथ ऐसे कुछ होता है तो अठारह सौ सत्तावन के महामारी एक्ट के तहत उन पर पूरी कार्रवाई की जाएगी। इसके बाद है छात्रों और शिक्षकों के साथ ऑनलाइन संवादों के लिए लॉकडाउन लर्नर श्रृंखला यूनिसेफ शुरू किया है। छात्रों और शिक्षकों के साथ छात्रों और शिक्षकों के साथ अनलॉक संवादों के लिए लॉकडाउन लर्नर श्रृंखला यूनिसेफ ने शुरू की है। लॉकडाउन लर्नर श्रृंखला किसने शुरू की है? तो यूनिसेफ ने शुरू की है। इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों, चलिए इसके बाद हम देखेंगे हमारा नेक्स्ट पेज है। हाँ, इसके बाद नासा से संबंधित हम देख लेते हैं क्या है। तो नासा ने कोविड नाइन्टीन मरीज के इलाज के लिए वाइटल नामक वेंटिलेटर विकसित किया। कि कौन सा वेंटिलेटर? तो वाइटल, वाइटल नामक, वाइटल नामक वेंटिलेटर ने विकसित किया नासा ने। उसके बाद हम देखेंगे क्वारंटीन से भाग जाने वाले लोगों को पकड़ने के लिए क्वारंटीन ऐप तैयार किया गया। कहाँ के, किसके द्वारा? तो आईआईटी बॉम्बे के द्वारा, आईआईटी बॉम्बे के द्वारा, आईआईटी बॉम्बे के द्वारा कोरोना क्वारंटीन सेंटर से जो भी लोग भाग जाते हैं उनको पकड़ने के लिए क्वारंटीन ऐप का शुरुआत किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कोविड नाइन्टीन से ग्रसित मरीजों को उनके वार्ड में खाद्य और दवाएं वितरित करने के लिए भी एक वार्ड बॉट यानी रोबोट के लॉन्च किया गया। उसका वह किसके द्वारा किया गया? तो आईआईटी रोपड़ के द्वारा, यानी उसके कोविड के मरीजों के पास खाना और दवाओं को लाने के लिए एक रोबोट लॉन्च किया गया आईआईटी रोपड़ के द्वारा। आईआईटी कानपुर के द्वारा शुद्ध, शुद्ध, शुद्ध लॉन्च किया गया। शुद्ध क्या है इसके बारे में हम जानेंगे। शुद्ध है, शुद्ध नामक एक अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजर प्रोडक्ट विकसित किया गया। Ultra violet, ultra violet sanitizer project विकसित किया गया, सॉरी विकसित किया गया, जो कि जो मोबाइल की सहायता से चलने वाली डिवाइस है। Ultra violet sanitiser project mobile की सहायता से चलने वाली डिवाइस है। यह डिवाइस कमरे के कीटाणु सहित कमरे, कमरे के कीटाणु रहित कर सकता है, कमरे को कीटाणु रहित कर सकता है, जो कि दिया गया आईआईटी कानपुर के द्वारा। शुद्ध, शुद्ध इसका नाम है, जो कि अल्ट्रा वायलेट, यह क्या है? अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजर प्रोडक्ट, यह अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजर प्रोजेक्ट है और इसके मोबाइल के माध्यम से चलाया जाता है और यह कमरे को कीटाणु रहित बना देता है। आईआईटी कानपुर के द्वारा इसे दिया गया है। उसके बाद आईआईएम कोझिकोड ने क्या दिया?
तो आई I am Kozhikode ने Covid fi F Y I dot in, Covid Covid F Y I dot in नामक वेबसाइट विकसित की और इस वेबसाइट पर सभी सेवाओं, कोविड से संबंधित सभी सेवाओं के लिए सभी सेवाओं की मदद के लिए one stop digital digital directory का काम करेगी। Covid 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 F Y I dot in I M Kozhikode द्वारा दिया गया है और इस, और इसको मदद के लिए वन स्टॉप डिजिटल डायरेक्टरी काम करेगी। इसके बाद हम देखेंगे, इसके बाद है वाश करो ऐप, आईआईटी दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया वाश करो ऐप, वाश करो ऐप यानी कोविड नाइन्टीन में शुरू से अंत अंत तक यह देखा गया कि हैंड सैनिटाइजर या हैंड वाश का बहुत प्रयोग किया जाता है, तो उसमें ऐप दिल्ली आईआईटी ने लॉन्च किया वाश करो ऐप। इसके बाद हम देखेंगे दिल्ली में राधा स्वामी स्पिरिचुअल सेंटर को कोविड नाइन्टीन मरीजों की देखभाल के लिए एक केंद्र के रूप में विकसित किया जा रहा है। कौन सा? तो Radha Swami spiritual centre, Radha Swami, Radha Swami spiritual centre को, स्पिरिचुअल सेंटर को कोविड नाइन्टीन मरीज को देखने के लिए शुरू किया गया, किया जा रहा है। यह दुनिया का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन सुविधा केंद्र वाला होगा, दुनिया का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन सुविधा केंद्र वाला होगा, जिससे, जिसमें दस हज़ार बेड होंगे और ये बना के तैयार भी कर लिया गया है। तो इसमें पूछेगा कहाँ के थे, कहाँ का, आ, तो दिल्ली के राधा स्वामी स्पिरिचुअल सेंटर है वो दिल्ली का, जिसे दस, जिसमें दस हज़ार बेड बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, इसमें देखेंगे ई विद्या कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। कौन सा सरकार? ई विद्या कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया और इसका उद्देश्य है कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हो रहे शिक्षा के शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए छात्रों को घर पर ही पाठ्यक्रम वीडियो उपलब्ध कराए जाएंगे। इसमें कक्षा बारहवीं तक शामिल है। देखिए इसमें ई विद्या यानी इलेक्ट्रॉनिक विद्या कार्यक्रम, इसमें ऑनलाइन, इसमें सभी स्कूल कॉलेज तो बंद है, ऑनलाइन छात्रों को घर पर ही पाठ उपलब्ध उपलब्ध कराया कराया जा रहा है इसके माध्यम से, ई विद्या कार्यक्रम के माध्यम से, और इसमें बारहवीं तक शामिल है। इसके बाद हम देखेंगे यस, इसका full form YASH, Y A S H, year of awareness on science and health, year of awareness on science and health. इसका कार्यक्रम विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया। इस कार्यक्रम को विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया और इसका उद्देश्य है कोविड नाइन्टीन के सुरक्षा हेतु सार्वजनिक जागरूकता को बढ़ावा देना। यस, कोविड नाइन्टीन के से सुरक्षा के लिए सार्वजनिक, सार्वजनिक कोविड नाइन्टीन के सुरक्षा के लिए, कोविड नाइन्टीन के सुरक्षा के लिए, सुरक्षा के लिए सार्वजनिक जागरूकता को बढ़ावा देना है, इसका उद्देश्य है। इसके बाद देखेंगे रूहदार क्या है, तो एक, एक प्रकार का वेंटिलेटर है। रूहदार क्या है, तो रूहदार एक प्रकार का वेंटिलेटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कोरोना संक्रमित के शव को दफनाने और दाह संस्कार में बाधा उत्पन्न करने वालों को तीन साल की सजा देने की घोषणा की गई है। किस सरकार के द्वारा? तो तमिलनाडु सरकार के द्वारा तीन साल की सजा दी गई है। अगर कोई कोरोना पॉजिटिव आदमी मरता है तो उसके शव को दफनाने और दाह संस्कार में अगर कोई व्यवधान कोई पैदा करता है तो तमिलनाडु सरकार ने उसे तीन साल की सजा देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उम्बारे डोर स्टेप आंगनबाड़ी नामक पहल की शुरुआत किसने किया? उम्बारे डोर स्टॉप, उम्बारे उम्बारे डोर स्टॉप आंगनबाड़ी पहल गुजरात सरकार के द्वारा किया गया। गुजरात सरकार के द्वारा उम्बारे door step door step anganwadi की पहल गुजरात सरकार ने के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हम हार नहीं मानेंगे शीर्षक गीत जारी किसने किया? तो H D F C bank ने जारी किया। हम हार नहीं मानेंगे H D F C bank जारी किया। इसके बाद हम देखेंगे कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एकजुट रहने के लिए यूनाइटेड वी फाइट गीत किसने लॉन्च किया? यूनाइटेड यूनाइटेड वी फाइट यानी कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एकजुट रहने के लिए यूनाइटेड वी फाइट गीत भारतीय संस्कृति संबंध परिषद ने लॉन्च लॉन्च किया। भारतीय संस्कृति भारतीय संस्कृति संबंध परिषद ने लॉन्च किया। इसके बाद हम देखेंगे डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड नाइन्टीन पर कोविड कथा मल्टीमीडिया गाइडलाइन को लॉन्च किया। किसने? तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने, जो कि हमारे देश के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, इनके द्वारा कोविड कथा मल्टीमीडिया गाइडलाइन को लॉन्च किया गया है। केंद्रीय कथा, केंद्रीय इंपॉर्टेंट है, केंद्रीय कथा मल्टीमीडिया गाइडलाइन को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, ड्यूटी करने वाले डाक कर्मी यदि कोरोना का शिकार हो जाते हैं तो केंद्र सरकार 10 लाख रुपए का मुआवजा देगी। <clears throat> चलिए, ये बहुत पुरानी बात हो गई है। आज तो कोरोना वायरस का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया और इसका महत्व भी काफ़ी गिर गया है। शुरू में इससे बहुत लोग नज़रअंदाज ध्यान करते थे, आज कोई उतना ध्यान नहीं दे रहा है। लेकिन उस समय एक ये व्यवस्था आई थी, ड्यूटी करने वाला अगर कोई भी डाक कर्मी है, अगर वो कोरोना पॉजिटिव हो जाता है तो केंद्र सरकार उसे 10 लाख मुआवजा देगी। इसके बाद देखेंगे, यात्रियों के लिए कोरोना वायरस रक्त प्रशिक्षण शुरू करने वाली, रक्त परीक्षण शुरू करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइंस, दुनिया की पहली एयरलाइंस अमीरात एयरलाइंस थी। अमीरात एयरलाइंस यानी यात्रियों को कोरोना वायरस रक्त प्रशिक्षण परीक्षण, रक्त परीक्षण शुरू करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइंस अमीरात एयरलाइंस थी। चलिए, ऑपरेशन शील्ड क्या है? तो दिल्ली सरकार के द्वारा ऑपरेशन शील्ड चलाया गया है। दिल्ली शील्ड, दिल्ली शील्ड याद रखें, ऑपरेशन शील्ड दिल्ली के द्वारा चलाया गया है और इसका उप-, इसका उपयोग है कोविड नाइन्टीन से अधिक प्रभावित इलाकों को पूरी तरह से सील करना। कोविड नाइन्टीन से अधिक इलाकों को पूरी तरह से सील करना ऑपरेशन शील्ड है। इसके बाद सुकौन कोविड नाइन्टीन पहल, S U K double one, Sukoon COVID nineteen पहल। जम्मू कश्मीर ने लॉकडाउन के दौरान मनोविज्ञान प्रभाव को दूर करने वाले उपायों को, जम्मू कश्मीर ने लॉकडाउन के दौरान मनोविज्ञान प्रभाव को दूर करने वाले उपायों को दूरदर्शन पर प्रस्तुत करने हेतु इस पहल को शुरुआत किया है। इसका उद्देश्य है लोगों को मानसिक रूप से स्वस्थ रखना। सुकौन कोविड पहल, सुगौट, सुकौन कोविड पहल जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया और लॉकडाउन के दौरान मनोविज्ञान प्रभाव को दूर करने वाले, यानी दिमाग में तरह तरह के तरह तरह के भावनाएँ आते हैं, इसको दूर करने के लिए दूरदर्शन पर प्रस्तुत करने हेतु इस पहल को शुरू किया गया है। सुकौन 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 से याद कर लें, मनोविज्ञान है तो सुकौन मिलेगा, सुकौन कोविड नाइन्टीन पहल जम्मू कश्मीर। चलिए इसके बाद हम देखेंगे अगला पेज है मेरा। इसके बाद कह रहा है कि कोविड नाइन्टीन के खिलाफ, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र, लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने, संयुक्त राष्ट्र ने मणिपुर की कुडोल पहल, मणिपुर की खुडोल, खुडोल के एच यू कुडोल पहल को विश्व में, विश्व के शीर्ष दस पहलों में शामिल किया। कहाँ के? तो मणिपुर के खुडोल पहल को, मणिपुर के खुडोल पहल को संयुक्त राष्ट्र ने विश्व के शीर्ष दस में शामिल किया कि कहाँ के? मणिपुर के खुडोल पहल को याद रखें। इस पहल ने सौ स्वयंसेवकों दल का गठन किया और इसमें दैनिक वेतन भोगी तथा एड्स प्रभावित लोगों को भोजन एवं स्वास्थ्य की सुविधा की गई। तो खुडोल पहल क्या है? मणिपुर के द्वारा जो लॉन्च किया गया है, इसमें सौ गो स्वयंसेवक यानी वॉलंटियर काम करते थे और दलित गठन के इसका दल बनाया गया और इसमें, इसमें दैनिक वेतन भोगी, दैनिक वेतन जिन इसमें दैनिक वेतन भोगी और एड्स प्रभावित लोगों को भोजन और स्वास्थ्य की सुविधा मुहैया कराई जाती है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे स्वदेश पहल क्या होता है। स्वदेश पहल तो वंदे भारत, वंदे, वंदे भारत मिशन के तहत भारत लौटने वाले नागरिकों का कौशल मानचित्रण हेतु स्वदेश पहल का निर्माण किया गया। स्वदेश पहल यानी जो भी लोग हवाई जहाज से विदेश से बाहर आ रहे हैं अपने देश के प्रवासी लोग, तो उनके कौशल मानचित्रण किया जा रहा है स्वदेश पहल के माध्यम से। चलिए इसके बाद हम आरोग्य सेतु ऐप के बारे में हम देखेंगे। तो आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च होने के मात्र इसमें क्या रिकॉर्ड बना, तो तेरह दिन में दुनिया का सबसे ज़्यादा डाउनलोड करने वाला रिकॉर्ड बन गया, रिकॉर्ड बन, बनाने वाला ऐप है। तेरह दिन में दुनिया का सबसे ज़्यादा डाउनलोड करने वाला ऐप बन गया। चलिए आरोग्य सेतु, आरोग्य सेतु ऐप केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना, इलेक्ट्रॉनिक आ गया यानी मोबाइल से संबंधित है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत कार्य कर रहे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च किया। इसके तहत कोई व्यक्ति कोविड नाइन्टीन संक्रमित व्यक्ति से अगर छः फीट की दूरी में आता है तो उस व्यक्ति को सचेत कर देता है या उस व्यक्ति को सचेत कर देता है। और आरोग्य सेतु ऐप के जरिए जुटाए गए डेटा को सरकार कितने दिनों तक रख सकती है? आरोग्य सेतु ऐप के जरिए जो डेटा जुटाया जाता है उसको सरकार एक सौ अस्सी दिनों तक रख सकती है।
चलिए इसके बाद हम देखेंगे Aarogya Setu I V R S interactive virus interactive virus response system. केंद्र सरकार ने तमिलनाडु सरकार के सहयोग से यह पहल शुरू की है। आरोग्य सेतु I V R S यह सेवा उन लोगों के लिए जो स्मार्टफोन का उपयोग नहीं करते हैं। यह सिस्टम मिस्ड कॉल द्वारा ही सक्रिय किया जा सकता है। Aarogya I V R S interactive virtual response system यह तमिलनाडु सरकार के द्वारा जिनके पास जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है उनके द्वारा यह दिया गया है और इसमें मिस्ड कॉल के माध्यम से पूरी जानकारी दी जाती है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे युक्ति पोर्टल। युक्ति पोर्टल के बारे में समझेंगे। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने इसे लॉन्च किया युक्ति पोर्टल। इसका क्या उद्देश्य है? इसके द्वारा कोरोना वायरस के लिए मंत्रालय द्वारा दिए गए प्रयासों की निगरानी की जाएगी। मंत्रालय द्वारा दिए गए कोरोना वायरस के निगरानी की जाएगी। यह पोर्टल कोरोना वायरस की वजह से सामने आया। कोरोना वायरस की जगह से सामने आया चुनौतियों के हर आयाम को समग्र और व्यापक तरीके से दिखाएगा। युक्ति पोर्टल समग्र और व्यापक तरीके से दिखाएगा और पोर्टल कोरोना वायरस की वजह से सामने आए चुनौतियों को, जितने भी चुनौती हैं सबको व्यापक तरीके से तरीके से दिखाएगा। आईगोट पोर्टल क्या है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने दीक्षा प्लेटफॉर्म, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने दीक्षा प्लेटफॉर्म दीक्षा प्लेटफॉर्म पर स्वास्थ्य कर्मचारियों और कोविड नाइन्टीन के लिए आगे खड़े योद्धाओं को प्रशिक्षित करने के लिए डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म आईगोट को कार्मिक प्रशिक्षण विभाग द्वारा लॉन्च किया। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग के द्वारा लॉन्च किया आईगोट। इसके बाद हम देखेंगे जीवन शक्ति योजना। जीवन शक्ति योजना मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य है शहरी महिलाओं को मास्क बनाने के लिए प्रोत्साहित करना तथा उन्हें आजीविका हेतु वित्तीय सहायता देना। आजीविका हेतु वित्तीय सहायता देना जीवन शक्ति योजना का मुख्य उद्देश्य है। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना के तहत मरीजों एवं बुजुर्गों के दरवाजे तक अनिवार्य सेवाएं और दवा पहुंचाने वाले फार्मासिस्ट का नाम दिया से पुकारा गया। फार्मासिस्ट का नाम से पुकारा गया है स्वास्थ्य के सिपाही को, स्वास्थ्य के सिपाही को फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट को स्वास्थ्य सिपाही कह के पुकारा गया है। इसके बाद में हम देखेंगे एप्पल ने गूगल के साथ मिलकर ब्लूटूथ आधारित ब्लूटूथ आधारित कोविड nineteen contents tracing platform बनाया। एप्पल ने किसके साथ मिलकर? तो ब्लूटूथ से मिल करके COVID nineteen contact tracing, contact tracing, contact tracing, contact tracing Apple ने ब्लूटूथ के साथ मिल करके कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग प्लेटफॉर्म बनाया। इसमें क्या होता है कि जो भी कोविड पॉजिटिव व्यक्ति हैं उनको कॉन्टैक्ट के माध्यम से ट्रेस कर लिया जाएगा। एप्पल और ब्लूटूथ का यह साझा प्रभाव है। टीबी, टीबी की बीमारी का पता लगाने के लिए ट्रूनेट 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 मशीन को आईसीएमआर आईसीएमआर ने कोविड नाइन्टीन प्रशिक्षण के लिए इजाज़त दे दिया है। पहले ट्रूनेट से टीबी का इलाज किया जाता था, लेकिन अब आईसीएमआर ने कोविड नाइन्टीन प्रशिक्षण के लिए इजाज़त दे दी है। Next question, national aerospace laboratory के नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी ने स्वास्थ्य वायु के नाम से एक नॉन नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर बना, नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर बनाया है। इसके बाद हम देखेंगे कोविड नाइन्टीन के समय, कोविड नाइन्टीन के समय सेवाओं देने के लिए, सेवाएँ देने के लिए राज्य के पुलिसकर्मियों को मध्य प्रदेश सरकार ने करमवीर पदक, करमवीर पदक दिया। करमवीर मध्य प्रदेश सरकार ने कोविड नाइन्टीन सेवा देने के लिए जितने भी पुलिसकर्मी हैं सबको करमवीर नामक पदक दिया है, सम्मानित किया है। भारतीय नौसेना द्वारा विकसित की गई पीपीई किट का नाम क्या है? तो नौरक्षक। नौसेना भी पीपीई किट का निर्माण किया जिसका नाम है क्या? तो जिसका नाम है नौरक्षक। इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों सेकंड, चलिए भारतीय नौसेना के क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के दक्षिणी नौसेना कमान ने कोविड नाइन्टीन मरीजों को एयरलिफ्ट करने के लिए एक इवैक्यूएशन, इवैक्यूएशन पॉन्ड का निर्माण किया, इवैक्यूएशन पॉन्ड का निर्माण किया है। कौन सा? तो दक्षिणी नौसेना कमान ने कोविड नाइन्टीन मरीज को एयरलिफ्ट करने के लिए इवैक्यूएशन पॉन्ड निर्माण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत के विभिन्न राज्यों से लौट रहे प्रवासी कामगारों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो उत्तराखंड। यानी जितने भी लोग प्रवासी मजदूर भारत से अन्य देशों से अन्य अन्य जगहों से आ रहा है, उसको उसको अपने यहाँ रोजगार देने के लिए सबसे पहले शुरुआत उत्तराखंड के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा जारी कोबास कोबास अड़सठ सौ क्या है? तो कोविड नाइन्टीन मरीजों की जांच के लिए परीक्षण परीक्षण मशीन है। कोबाल्ट, कोबास, सी ओ बी है, कोबास अड़सठ सौ डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा जारी किया गया। यह क्या है? मरीजों की जांच के लिए प्रशिक्षण मशीन है, परीक्षण मशीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कोविड नाइन्टीन से मुक्ति वाला पहला यूरोपीय देश स्लोवानिया। मुक्ति होने वाला कोविड नाइन्टीन से पहले बार मुक्ति हो गया स्लोवानिया। कोविड नाइन्टीन के चलते सरकार ने निर्माताओं, सप्लायर और ग्राहकों के लिए कौन से health care supply chain portal शुरुआत की? तो आरोग्य पथ। आरोग्य पथ सप्लाई सप्लायर और ग्राहकों के लिए कौन से हेल्थ केयर सप्लाई चेन शुरुआत की? आरोग्य पथ। प्लाज्मा थेरेपी ने प्लाज्मा थेरेपी से किस राज्य में देश के सबसे पहले मरीज की छुट्टी हुई? तो कर्नाटक। प्लाज्मा थेरेपी से देश के पहले मरीज की छुट्टी हुई कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, कर्नाटक ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया। किस दिन मनाया? तो 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना संकट से निपटने और स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए, कोरोना संकट से निपटने और स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए 200 मिलियन यूरो का करारा, करार फ्रांस से के साथ किया गया। 200 मिलियन यूरो 200 मिलियन यूरो यानी कोरोना से निपटने के लिए भारत ने 200 मिलियन यूरो का करार भारत से, भारत, फ्रांस फ्रांस के साथ किया। इसके बाद देखेंगे safe online learning in the times of COVID nineteen नामक बुकलेट लॉन्च की गई है। तो मानव संसाधन विकास मंत्र के, मंत्रालय के द्वारा safe online learning in the times of COVID nineteen एक बुकलेट है, इसको मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे lockdown lockdown liaisons lockdown liaisons living and other stories के लेखक कौन है? तो Shobhaa De lockdown liaisons living and other story lockdown liaisons Shobhaa De. Covid nineteen का मुकाबला करने के लिए कीटाणु, कीट, कीटाणुनाशक स्प्रे अनन्या को किसने विकसित किया? कीटाणुनाशक स्प्रे अनन्या को किसने विकसित किया? तो defence institute of advance technology Pune के द्वारा अनन्या नामक कीटाणुनाशक स्प्रे को विकसित किया। कीटाणुनाशक स्प्रे अनन्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रोजगार सेतु पोर्टल जो प्रवासी मजदूरों को रोजगार देगी, रोज, रोजगार सेतु पोर्टल जो प्रवासी मजदूरों को रोजगार देगी किस राज्य ने शुरू की? तो मध्य प्रदेश राज्य ने शुरू की। इसके बाद हम देखेंगे मध्य प्रदेश ने दिव्यांग आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना योद्धा का दर्जा देने की घोषणा की। मध्य प्रदेश सरकार ने जो भी दिव्यांग महिला है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता उसको उसको कोरोना योद्धा दर्जा दिया गया है। डब्ल्यू एच ओ ने जीवन रक्षक तकनीकी की समान समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए COVID nineteen COVID nineteen technology access pool launch किया। COVID nineteen technology access pool launch किया। डब्ल्यू एच ओ ने जीवन रक्षक तकनीकी की समान समान पहुंच सुनिश्चित करने के लिए COVID nineteen technology access pool launch किया। इसके बाद हम देखेंगे कोविड नाइन्टीन का इलाज करने के लिए कोरोनिल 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 एवं स्वसारी, कोरोनिल एवं स्वसारी आयुर्वेदिक दवाएं पतंजलि योगपीठ आयुर्वेद लिमिटेड ने लॉन्च की। बाबा रामदेव के द्वारा क्रो, कोरोनिल कोरोनिल एंड स्वासरी, कोरोनिल एवं स्वासरी बाबा रामदेव के द्वारा लॉन्च किया गया और ये दावा किया जाता था कि कोरोना की हंड्रेड परसेंट सक्सेस इलाज है। इसके बाद है आयुर्वेदिक दवाएं पतंजलि आयुर्वेदिक लिमिटेड ने लॉन्च की। चलिए मानव अधिकारों पर कोविड नाइन्टीन के प्रभाव का अध्ययन करने के लिए मानव अधिकार की बात कर रही है। इस पर कोविड नाइन्टीन का अध्ययन करने के लिए एस रेड्डी की अध्यक्षता में एक समिति समिति की गठन किया गया। एस रेड्डी की अध्यक्षता में समिति की गठन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डब्ल्यू एच ओ ने डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एक स्वतंत्र पैनल का गठन किया है। कौन सा? तो स्वतंत्र पैनल का गठन किसने किया है? तो डब्ल्यू एच ओ ने किया है। पैनल की अध्यक्षता हेलेन क्लार्क और एलन जॉनसन सरलीफ के द्वारा किया जाएगा। पैनल की अध्यक्षता Helen Clark, Helen Helen Clark और एलन जॉनसन के द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ीसा ने कोविड-19 महामारी में डॉक्टरों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए डॉक्टरों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ से बढ़ाकर के पैंसठ साल कर दिया। कौन सा? तो उड़ीसा ने कोविड-19 से सेवा देने वाले डॉक्टरों की सेवानिवृत्ति को बासठ से पैंसठ साल कर दिया है उड़ीसा। प्रवासी रोजगार ऐप की शुरुआत किसने की? तो सोनू सूद ने की। प्रवासी रोजगार ऐप सोनू सूद, सोनू सूद जो कि कोविड-19 में बहुत से प्रवासी लोगों को उनके घर तक पहुंचाने का काम किया, जो कि आज बहुत अच्छा पहल है, सराहनीय पहल है। तो उन्होंने एक ऐप भी लॉन्च किया है, प्रवासी रोजगार ऐप लॉन्च किया है सोनू सूद के द्वारा। Covid nineteen, next question, COVID nineteen law lab शुरू की डब्ल्यू एच ओ ने। Covid nineteen law lab W H O ने शुरू की कानूनी ढांचा लागू कर महामारी से निपटने के लिए कोविड-19 लॉ लैब शुरुआत किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, केंद्र सरकार ने 20 अगस्त को कर्मचारी राज्य बीमा निगम की बैठक में कोरोना संकट में बेरोजगार हुए कारीगरों को, कामगारों को उनके पिछले तीन महीने के वेतन का 50% रकम देने की घोषणा किया है। इसका लगभग 40 लाख, इसका लगभग 40 लाख लोग फायदा उठाएंगे। केंद्र सरकार ने 20 अगस्त को कर्मचारी राज्य बीमा निगम, यानी इसको क्या बोलते हैं, पीए, सॉरी, कर्मचारी राज्य बीमा निगम की बैठक की और कोरोना संकट में बेरोजगार हुए कामगारों को उनके पिछले तीन महीने के वेतन का 50% रकम देने की घोषणा की है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे, इसके बाद हमारा लास्ट पेज है ये वाला। कामगारों को मिल, मिलेगा जिन, कामगारों को मिलेगा जिन्होंने 24 मार्च को 31 दिसंबर 2020 के अपनी नौकरी खोई, कामगारों को मिलेगा। ओ कामगारों को उसी का पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम सरकार ने कोरोना के कारण on duty Mitra sorry on duty Assam सरकार ने क्या किया है कि कोरोना के कारण जो भी पत्रकार की मौत हुई है उनके कर्मचारियों को 50 लाख रुपए बीमा cover देने की घोषणा की है असम सरकार ने। जो भी ड्यूटी के दौरान जो पत्रकार मारे गए हैं कोविड-19 से, उन्हें, उन्हें बीमा के तौर पर 50 लाख cover देगा। चलिए इसके बाद हम देखेंगे वाहन मित्र योजना आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई, सीएम जगमोहन रेड्डी जी हैं वहाँ के। और वाहन मित्र योजना ही क्या है, तो इसके तहत लॉकडाउन में प्रभावित ऑटो और टैक्सी चालकों को दस हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता दी जाएगी। यानी लॉकडाउन के चलते जो भी छोटे वर्ग के, छोटे वर्ग के ऑटो और टैक्सी चालक थे उनको क्या किया, वाहन मित्र योजना के तहत दस हज़ार रुपये की वित्तीय सहायता दी जाएगी। किसके द्वारा, तो आंध्र प्रदेश सरकार सीएम जगमोहन, जगमोहन रेड्डी के द्वारा किया गया। इसके बाद हम देखेंगे आजीविका हस्तक्षेप योजना, तो ये इसे इसे उड़ीसा सरकार के द्वारा सीएम नवीन पटनायक है वहाँ के उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक, आजीविका हस्तक्षेप, इसमें किसानों, प्रवासी मजदूरों, किसानों, प्रवासी मजदूरों, कोरोना प्रभावित लोगों को आजीविका में मदद के लिए इसके लिए 2020 में 2020 से मार्च 2021 तक सत्रह हज़ार करोड़ रुपए की घोषणा की गई है। 20 से 21 तक सत्रह हज़ार करोड़ रुपए की घोषणा की गई है। किसके द्वारा? तो उड़ीसा सरकार के द्वारा। उड़ीसा सरकार के द्वारा आजीवन हस्तक्षेप योजना शुरुआत किया गया है। इसके बाद हम देखेंगे कोरोना वायरस से निपटने के लिए जी ट्वेंटी देशों ने ग्लोबल इकोनॉमिक में, ग्लोबल इकोनॉमी में पाँच ट्रिलियन यूएस डॉलर देने की घोषणा की। कोरोना वायरस से निपटने के लिए जी ट्वेंटी के जितने भी देश हैं तो ग्लोबल इकोनॉमी को गिरती हुई अवस्था को देखते हुए पाँच ट्रिलियन यूएस डॉलर देने की घोषणा की है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे कोरोना वायरस के प्रकोप से लड़ने के लिए एसबीआई ने वर्ष 2019-20 के अपने वार्षिक लाभ का 0.2 परसेंट, जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट सरकार को देगी। तो एसबीआई ने कितने देगी? दो हज़ार उन्नीस बीस में अपने वार्षिक लाभ, जितने भी लाभ होता है उसका जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट, जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट सरकार को सौंपेगी। इसके बाद एडीबी ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जूझ रहे सदस्य देशों के लिए वित्तीय पैकेज को तीन गुना बढ़ा करके बीस अरब डॉलर कर दिया गया। एडीबी ने, एडी एग्रीकल्चर डेवलपमेंट बैंक ने आ, इसके खिलाफ कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जूझ रहे सभी देशों के लिए वित्तीय पैकेज को तीन गुना से बढ़ाकर बीस अरब डॉलर कर दिया है। इसके बाद हम देखेंगे भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन संबंधित निजी क्षेत्र, गैर सरकारी संगठन और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ समन्वय हेतु एक समिति का गठन किया है। निजी क्षेत्र यानी जितने प्राइवेट सेक्टर हैं और सरकारी सेक्टर हैं और जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं सबके साथ एक, एक समिति का गठन किया गया और इसकी अध्यक्षता अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ करेंगे। अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ करेंगे। यानी जितने सरकारी गैर सरकारी जितने सबको एक समिति बनाया गया, अमिताभ कांत इसके अध्यक्षता करेंगे सीईओ के रूप में। और इसका उद्देश्य है विश्व बैंक के विश्व बैंक, एशियन विकास बैंक, संयुक्त राष्ट्र एजेंसी के साथ मुद्दों का समाधान करना है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे सात अप्रैल को दिल्ली सरकार ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए फाइव टी प्लान नामक पांच चरणीय योजना का शुभारंभ किया। फाइव टी प्लान नामक पांच चरणीय योजना का शुभारंभ किया सात अप्रैल को दिल्ली सरकार ने। Five T plan corona five T plan नामक पांच चरणीय योजना का शुभारंभ किया। इसके बाद हम देखेंगे उत्तराखंड स्थित देश के सबसे पुराने राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट ने जानवरों के लिए देश की पहली क्वारंटाइन सुविधा स्थापित की है। जानवरों को कोविड नाइन्टीन प्रकोप से बचाने के लिए Jim Corbett Uttarakhand, Jim Corbett Uttarakhand Jim राष्ट्रीय उद्यान है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने stay home India with books, stay home India with books पहल नेशनल बुक्स ट्रस्ट एनबीटी की वेबसाइट पर लॉन्च की है लॉकडाउन की वजह से।
लॉकडाउन की वजह से एनबीटी। चलिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने वायरस से निपटने के लिए टीम 11 की स्थापना की, जिसके तहत जिसके तहत उत्तर प्रदेश सरकार ने टीम 11 की स्थापना की, जिसके तहत जिसके तहत अंतर विभागीय समिति शामिल है, जिसके तहत अंतर विभागीय समिति शामिल है। झारखंड सरकार ने लॉकडाउन के दौरान आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं के वितरण के लिए लोगों को ई पास जारी करने के लिए प्रज्ञान नामक मोबाइल ऐप जा, जारी किया है। झारखंड सरकार ने प्रज्ञान नामक मोबाइल ऐप जारी किया गया है। चलिए, भारत का पहला इंटरनेट नियंत्रित रोबोट जिसे कोरोबॉट जिसे कोरोबॉट नाम दिया गया है, तो ठाणे में एक इंजीनियर ने विकसित किया। मुंबई के ठाणे में एक इंजीनियर ने विकसित किया इंजीनियर ने विकसित किया। यह रोबोट कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज कर रहे अस्पतालों को सहायता प्रदान करेगा तथा इंटरनेट तकनीकी का प्रयोग करने वाला यह विश्व का पहला रोबोट है। यह विश्व का पहला रोबोट है। इंटरनेट तकनीकी का शुभारंभ करने वाला विश्व का पहला रो, रोबोट है। चलिए इसके बाद देखेंगे, मध्य प्रदेश ने मास्क नहीं पहनने वालों के लिए रोका टोका अभियान शुरू किया। मास्क नहीं पहनने वालों के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने रोको टोको अभियान शुरू किया है। चलिए इसके बाद है किल कोरोना अभियान मध्य प्रदेश के द्वारा चलाया गया। Kill kill corona kill corona अभियान मध्य प्रदेश के द्वारा। इसका उद्देश्य है, इसके तहत एक जुलाई से डोर टू डोर सर्वेक्षण किया जाएगा तथा लोगों को प्रशिक्षण, लोगों को परीक्षण किट भी जारी किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमस्ते ओवर है और नमस्ते ओवर है ओवर हैंड हैंडशेक अभियान, नमस्ते ओवर हैंडशेक अभियान कर्नाटक सरकार ने शुरू किया। ओवर हैंडशेक, नमस्ते ओवर हैंडशेक अभियान कर्नाटक सरकार के द्वारा किया गया, यानी हाथ मिलाने की प्रथा को बंद कर दिया गया है और इसमें अब नमस्ते की प्रथा शुरुआत की गई है। यह हमारे ही देश में कर्नाटक सरकार में ही नहीं जबकि अमेरिका और बहुत बड़े बड़े देशों में हैंडशेकिंग की व्यवस्था को खत्म कर दी गई है कोरोना के चलते। ब्रेक द चैन कार्टून अभियान केरल सरकार के द्वारा चलाया गया। ब्रेक द चैन अभियान केरल सरकार के द्वारा चलाया गया है। भारत के विभिन्न भारत के विभिन्न राज्यों में ग्राउंड जीरो पर ब्रेक द कोरोना चेन नामक जागरूकता अभियान शुरू किया गया इफ्को कंपनी के द्वारा। इफ्को कंपनी के द्वारा break the break the corona chain नामक जागरूकता अभियान शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, व्यवहार परिवर्तन अभियान नीति आयोग और बिल एंड मिरिंडा फाउंडेशन के द्वारा जारी किया गया। बिल एंड मिरिंडा फाउंडेशन व्यवहार परिवर्तन अभियान शुरू किया गया। इसका उद्देश्य है देश के अनलॉक होने के दौरान लोगों के बीच कोविड सुरक्षा व्यवहार विकसित करना। अनलॉक होने के बाद कोविड व्यवहार विकसित करने जैसे मास्क पहनना, सामाजिक दूरी तथा हाथ की सफाई इत्यादि मिलिंडा गेट के द्वारा शुरू किया गया। चलिए, सुरक्षित दादा दादी और नाना नानी अभियान, सुरक्षित दादा दादी और नाना नीति आयोग द्वारा यह शुरू का इसका शुरुआत किया गया नीति आयोग द्वारा। इसका इसका उद्देश्य है, इसके तहत कोविड नाइन्टीन के दौरान वरिष्ठ नागरिकों के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। सुरक्षित दादा दादी और नाना नानी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा एक वायरस ट्रैकिंग ऐप लॉन्च किया गया जिसे कोरोना कवच नाम दिया गया। Corona virus tracking app, virus tracking app corona Kavach नाम दिया गया। यह इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय तथा केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूस रूस के सेचेनोव विश्वविद्यालय ने, रूस के सेचेनोव विश्वविद्यालय ने कोरोना वैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल के सभी चरणों को पूरा किया। कोरोना वैक्सीन के रूस के सेचेनोव विश्वविद्यालय सेचेनोव विश्वविद्यालय ने कोरोना वैक्सीन के ह्यूमन ट्रायल शुरू कर दिया गया है और कोरोना वैक्सीन के दौरान ह्यूमन ट्रायल्स को पूरा करने के लिए रूस दुनिया का पहला देश बन गया है, जिस और इसका, इस वैक्सीन का नाम स्पुतनिक फाइव रखा गया है और यह दुनिया में सबसे प्रथम वैक्सीन बनी है और और इसका प्रशिक्षण भी शायद वहाँ के प्रधानमंत्री की बेटी खुद अपने अपने शरीर पर किया। चलिए, अमेरिका ने अपने देश में कोविड 19 के कारण आए आर्थिक संकट के बाद 31 दिसंबर 2020 तक ग्रीन कार्ड तथा गैर प्रभावी, गैर प्रवासी कार्य वीजा को, गैर गैर प्रवासी कार्य वीजा को निलंबित कर दिया गया। ऐसा ऐसा उसने अपने देश के नागरिकों की नौकरी को सुरक्षित रखने के लिए किया। ग्रीन कार्ड और गैर प्रवासी कार्य वीजा को निलंबित कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक फोरम यानी W E F corona virus COVID nineteen के प्रभाव से निपटने के लिए डब्ल्यू टी ओ के सहयोग से कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया। कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, भारत की पहली, भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन कोवैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आई सी एम आर तथा भारत बायोटेक ने मिलकर तैयार किया है। Covid B B V one B B B B V एक सौ बावन पहले चरण के तहत इसका ह्यूमन ट्रायल किया गया। भारत का कोरोना वैक्सीन है कोवैक्सीन ऑफ भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आई सी एम आर ने लॉन्च कर रहा है इसको। चलिए इसके बाद हम देखेंगे, इसके बाद देखेंगे भारतीय वायुसेना ने कोविड 19 से पीड़ित रोगियों के परिवहन तथा परिवहन हेतु परिवहन हेतु अर्पित नामक एक पृथक अर्पित नामक अर्पित नामक एक पृथक परिवहन विकसित किया है। अर्पित इसका फुल फॉर्म होता है, अर्पित का फुल फॉर्म होता है airborne airborne rescue airborne rescue pad of isolate trans isolate transportation. चलिए यहाँ पे हम यहाँ पे हम टोटल हम देख लिए कोविड नाइन्टीन टू डी पॉइंट से जितने भी टॉपिक हमारे एग्जाम में आते हैं लगभग हम सबको देखें। आपका काम है इसे दो बार तीन बार रिवीजन करना और इसको गहन अध्ययन करना, क्योंकि कोरोना वायरस इस साल की बहुत ही महत्वपूर्ण बीमारियों में से एक है और महामारी है। इससे क्वेश्चन आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है दो तीन, इसलिए इसे देखते रहें दोस्तों। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।